नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत। आप देख रहे हैं टोटल न्यूज़, हमारा खास कार्यक्रम थारा नेता। मैं हूं पूजा शुक्ला। इस समय हम होडल के एक रिजॉर्ट में मौजूद हैं। बहुत ही ग्रीनरी है यहाँ पर, हरियाली है, हवा भी बहुत अच्छी है, कुल मिलाकर फिज़ा में बहुत रौनक है। लेकिन अगर हरियाणा की अगर हम बात करें, हरियाणा में सियासी सरगर्मी बहुत तेज़ है। वजह यह है, इलेक्शंस हैं अक्टूबर में और नेता जनता के दरबार पहुँच रहे हैं, जनता के बीच अपने काम बता रहे हैं और क्या वो बेहतर करेंगे ये बता रहे हैं, और साथ ही सबसे बड़ी बात, टिकट की आस लगा रहे हैं। हमारा कार्यक्रम थारा नेता आज हमारे साथ मौजूद हैं पलवल जिला परिषद चेयरमैन डॉक्टर चमेली देवी सोलंकी जी। मैम, बहुत बहुत स्वागत आपका।
Thank you.
तो शुरुआत करते हैं बातचीत के सिलसिले की, और मैम बड़ी व्यस्त होंगी आजकल आप।
हाँ, व्यस्त तो चलते रहते हैं, काफ़ी सालों से व्यस्त ही हूँ मैं तो, जनता के बीच में रहती हूँ।
हम्म, तो क्या काम आजकल आप कर रही हैं? सुबह से जब निकलती हैं तो क्या दिनचर्या क्या रहती है आपकी?
देखिए, सुबह उठते ही सबसे पहले तो मैं ईश्वर को याद करती हूँ और तैयार होने के बाद ईश्वर की प्रार्थना करके फिर मैं घर से निकलती हूँ कि आज का दिन अच्छा जाए और मैं पब्लिक की सेवा किसी न किसी बहाने कर सकूँ, ये मेरी कोशिश रहती है।
हम्म, हम्म,
और दिन भर मैं गांव में जाती हूँ, गांव में जो है डोर टू डोर मेरी कोशिश रहती है जा कर के जनता की समस्याएं सुनती हूँ, जहाँ तक हो सकता है उनका मैं समाधान करने की भी कोशिश करती हूँ।
हम्म। अच्छा, ये कोशिशें आजकल क्या ज़्यादा तेज़ हो गई हैं चूँकि इलेक्शंस पास हैं, या ये कोशिश आपकी रहती है हमेशा?
नहीं, मुझे बारह तेरह साल हो गए, मैं पॉलिटिक्स में आने से पहले भी जो है समाज सेवा करती रही हूँ। तो स्टार्टिंग से ही मुझे शौक़ रहा है जनता के बीच में रह कर के उनकी सेवा करने का, मुझे अच्छा लगता है लोगों के बीच में रहना।
हम्म। अच्छा, अ, कितना ज़रूरी है किसी भी नेता का लोगों के बीच में रहना, उनसे बात करना, उनकी समस्याओं को जानना? आपको लगता है कि हाँ, जनता कनेक्ट होती है इससे, अपनी समस्याएं आपको बताती है तो उसको लगता है कि कोई ऐसा है जो उसका सुख दर्द बांटने के लिए आता है?
नहीं, डेफिनेटली ये तो देखो एक जनता के लिए बहुत अच्छी बात रहती है, हमारे लिए बहुत अच्छी बात रहती है कि हम डायरेक्ट जो पब्लिक से, से जो कांटेक्ट में रहते हैं तो दिल खोल करके जो खास करके महिलाएं जो है, कोई भी एमएलए होता है अगर पुरुष होता है तो वो खुल करके अपनी बात नहीं कह पाती है, बात करना तो दूर की बात हो, घर से बाहर भी नहीं निकलती है।
हम्म,
तो मुझे इस चीज़ का बेनिफिट है कि मैं खास करके लेडीज़ के बीच में जाती हूँ ज़्यादातर, उनकी समस्याएं सुनती हूँ और समाधान भी करती हूँ।
हम्म, बिल्कुल। हम्म, अच्छा, ये बड़ी अहम बात आपने कही, क्योंकि हम देखते हैं कि राजनीति भी पुरुष प्रधान है, क्योंकि अधिकतर जो नेता हैं पुरुष ही होते हैं। ऐसे में जब एक महिला उतरती है राजनीति में, आप कितनी जिम्मेदारी समझती हैं? साथ ही आपको क्या लगता है जो महिलाएं जो अपनी बात जिस तरह से आपने कहा खुलकर नहीं कह पाती, अरे अगर एक म- महिला नेता उनके बीच में है तो महिलाएं किस तरह से सामने आकर अपनी बात कह सकती हैं?
देखिए, लेडीज़ के लिए थोड़ा सा मुश्किल ज़रूर होता है, लेकिन असंभव कुछ नहीं है। फैमिली की सपोर्ट होना बहुत ज़रूरी है और मुझे अपने परिवार की तरफ से, ससुराल की तरफ से पूरी सपोर्ट मिली है, मायके की तरफ से पूरी सपोर्ट मिली है। मेरे हस्बैंड जो एच एस अधिकारी हैं, आजकल ज्वाइंट कमिश्नर है गुड़गांव के अंदर जो है, नगर निगम के अंदर, तो उनकी मुझे पूरी सपोर्ट रही है, उनकी बदौलत ही आज मैं यहाँ पर हूँ। और महिलाएं जो बड़ी विश्वास के साथ खुले मन से मेरे से बातें करती हैं।
ये यही सवाल मेरा यही था, क्योंकि आप एक महिला नेता हैं, आप लोगों के बीच में जा रही हैं, तो महिलाएं बड़ी आस के साथ आपको देखती हैं, लड़कियां हैं, बच्चियां हैं, महिलाएं हैं। और सबसे बड़े अगर हम मुद्दों की बात करें, मुद्दों की ही देख लें, तो चूँकि महिला सुरक्षा बहुत बड़ा इशू है, लोगों को लगता होगा कि अगर हमारी नेता एक महिला है तो मेरे ख्याल से ये मुद्दा वो बहुत प्रमुखता के साथ उठा सकती है। आपको ऐसा लगता है, सामने आते हैं ऐसे मामले?
बहुत मामले आते हैं, महिलाएं जो जहाँ खुल करके पुरुष के सामने कोई बात नहीं कह पाती हैं, वो मेरे सामने खुल के बात कह सकती हैं। क्यों, महिला सुरक्षा आज हमारी सरकार की जो है बहुत बड़ी जिम्मेदारी है और हर किसी को कोशिश करनी चाहिए कि महिलाओं को मान सम्मान दे। और मेरी भी एक कोशिश रहती है कि मैं जहाँ भी किसी गांव में जाती हूँ, मैं सबसे पहले महिला सुरक्षा की बात ज़रूर करती हूँ और सभी को ये कहती हूँ कि अ, हमारी बेटियाँ हैं, उनको पूरा मान सम्मान दिया जाना चाहिए जितना कि हम बेटों को मान सम्मान देते हैं।
अच्छा, होडल विधानसभा है आपका और पिछली बार आपने टिकट की मांग की थी, नहीं मिल पाई, लेकिन उम्मीदें तो बहुत होंगी, इस बार भी उम्मीद होगी?
हाँ, मुझे पूरी उम्मीद है क्योंकि हमारी सरकार जो है, माननीय मुख्यमंत्री जी ने भी और हमारे माननीय यशस्वी प्रधानमंत्री Narendra Modi जी ने भी जो सपना देखा है, सबका साथ सबका विकास, और महिलाओं के ऊपर विशेष जो हमारी पार्टी दे रही है, पूरा मान सम्मान दे रही है। उन्होंने 22 जनवरी 2015 में पानीपत से एक नारा भी दिया था मोदी जी ने कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, और तो डेफिनेटली ऐसा है।
अच्छा, टिकट तो आपको नहीं मिली, लेकिन फिर भी आपको एक रिवॉर्ड के तौर पर उन्होंने चेयरमैनशिप दे दी। आप पलवल जिला परिषद के चेयरमैन हैं, ये बताइए कि क्या-क्या काम किए आपने इन 5 सालों में?
मेरी कोशिश रहती है कि मैं जनता की जो प्राथमिकता के आधार पर जो भी काम होते हैं, जैसे खास करके मेरी कोशिश रही है कि गरीब लोगों की कोई नहीं सुनता है। पिछले जितने भी विधायक रहे हैं, खास करके मैं अगर होडल हलके की बात करूं तो वहाँ पर होडल हलके की बहुत ज़्यादा अनदेखी हुई है। यहाँ पर आज तक जो है दल बदल की राजनीति होती रही है होडल के अंदर जो है, तो मेरी कोशिश रहती है कि मैं गरीब लोगों के ज़्यादा काम करूं, खास करके उसमें महिलाओं की। हमारे एक दिगोड़ गांव पड़ता है, वहाँ पर आज तक किसी भी विधायक ने महिलाओं के लिए कोई चौपाल नहीं बनवाई थी। तो जिला परिषद बनते ही मैंने, बनने से पहले ही मैंने उनको एक वादा किया था कि आपकी चौपाल मैं बनवाऊंगी और मैं मैंने बनवाई है। और चौपाल महिलाओं के लिए चौपाल बनवाई है, हर समाज के लिए मैंने चौपाल बनाई है, गलियां बनाई है।
अच्छा, चौपाल बनवाई है आपने।
मेरा जितना दायरा था जिला परिषद का, तो उतना मैंने काम किया है।
अच्छा, आपको क्या लगता है कि और ऐसे क्या काम होने चाहिए थे जो नहीं हो पाए और ये ज़रूरी काम थे? ऐसे कौन से काम हैं जो रह गए हैं, आप चाहती हैं कि ये काम ज़रूर अब की बार अगर टिकट मिलती है तो ये काम करने हैं?
देखिए, होडल विधानसभा जो है बहुत ज़्यादा पिछड़ा हुआ एरिया रहा है, क्योंकि इसकी अनदेखी हुई है हमेशा से। तो जो बेसिक सुविधाएं हैं, पानी की है, बिजली की है, शिक्षा की है, स्वास्थ्य की है, ये सुविधाएं पूरी नहीं हो पाई है अभी तक। और ये पहली बार भारतीय जनता पार्टी की सरकार में जो है माननीय हमारे मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर जी है, जिन्होंने हर विधानसभा में समान रूप से विकास के काम किए हैं, घोषणाएं की है और उन पे काम काफ़ी हद तक कंप्लीट भी हो गए हैं और कुछ चल भी रहे हैं। तो ये आगे मेरी कोशिश रहेगी कि मैं मुख्यमंत्री जी के सामने पहले भी मांग उठाती रहूँ और आगे भी ऐसी मांग उठाती रहूँगी ताकि इसका होडल हल्के का मैं ज़्यादा से ज़्यादा विकास कर सकूँ।
अच्छा, अभी अभी भी बहुत सी समस्याएं होंगी क्योंकि जनता तो बहुत उम्मीद करती है। आपको क्या लगता है कौन से ऐसे काम हैं, मूलभूत सुविधाओं की अगर हम बात करें, बिजली, पानी, सड़क, कौन से ऐसे काम हैं जहां पर होडल इस क्षेत्र में पिछड़ा हुआ आपको लगता है?
देखिए, यहाँ पर स्वास्थ्य के लिए जो अभी मुख्यमंत्री जी ने रिसेंटली जब जन आशीर्वाद यात्रा निकाली थी, उन्होंने होडल के अंदर एक पचास बेड का हॉस्पिटल उसका उद्घाटन किया है। ऐसे ही हसनपुर के अंदर काफ़ी समय से मांग चली आ रही थी, हमारा जो यमुना पुल है वो जीवन रेखा है होडल विधानसभा के लिए, उसका भी उन्होंने घोषणा कर रखी है। और वो क्योंकि उत्तर प्रदेश के अंदर भी हमारी सरकार है, भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, तो दोनों सरकार मिलकर के दोनों तरफ से जल्दी काम शुरू हो जाएगा। इसके साथ साथ बहुत सारे काम है जो मुख्यमंत्री जी ने किए हैं। अभी हसनपुर ब्लॉक के अंदर जो है विश्राम गृह बनाया है नया, उसका शिलान्यास किया है उन्होंने। और बस स्टैंड की काफ़ी टाइम से मांग चली आ रही थी, वो भी उसका शिलान्यास हो चुका है, वो काम भी कंप्लीट हो जाएगा। इसके साथ हसनपुर ब्लॉक को जो है सब तहसील कहते हैं जिसको हम, वो भी उसके लिए भी मुख्यमंत्री जी ने शिलान्यास कर चुके हैं। तो ऐसे काम बहुत ज़्यादा जल्दी कंप्लीट हो जाएंगे। और इसके साथ साथ अभी बहुत ज़्यादा काम करने की आवश्यकता है, क्योंकि देखिए हमारे पानी जो है, खास करके जब मैं महिलाओं के बीच में जाती हूँ तो पानी की बहुत भारी किल्लत है यहाँ पर।
अच्छा, हाँ।
पीने के पानी की हो बात, चाहे चाहे खेतों में पानी की बात हो। इधर से हमारी जो आगरा कैनाल है उसका पानी बहुत गंदा आ रहा है, तो जिसकी वजह से आसपास के जो गांव है जो पानी पीते हैं तो उसमें कैंसर की बीमारियां भी बढ़ रही है। तो ये समस्या बहुत बड़ी है। मैं माननीय मुख्यमंत्री जी से भी और माननीय प्रधानमंत्री जी से भी यही गुजारिश करूंगी कि इस समस्या का समाधान जल्दी से जल्दी करें और आगरा कैनाल का पानी जो है ज़्यादा से ज़्यादा उसको साफ़ करें ताकि लोगों को पीने के लिए भी उपलब्ध हो सके और खेतों में भी जा सके और बीमारियों से निजात मिल सके।
आप लंबे समय से हैं राजनीति में और सामाजिक जीवन में भी आप बहुत से संस्थानों के साथ जुड़ी हुई हैं, वहाँ भी उच्चतम पदों पर हैं आप। आपको क्या लगता है कि एक महिला जो घर से निकलकर बाहर काम कर रही है, ऊंचे पदों पर है, जनता का सरोकार उसके साथ जुड़ा हुआ है, आपको लगता है कि हाँ राजनीति में ऐसी महिलाओं की कमी है और महिलाओं को आगे आना चाहिए?
डेफिनेटली मैं मानती हूँ अभी तक महिलाओं की कमी है, जितनी हमारी दुनिया की आधी आबादी है तो एटलीस्ट तैंतीस परसेंट तो होनी चाहिए। और प्रधानमंत्री जी से भी मेरी यही प्रार्थना है कि कम से कम तैंतीस परसेंट महिलाओं को राजनीति में उनको मौका देना चाहिए। तो कमी तो है अभी, लेकिन काफ़ी सुधार है अभी पहले से, पहले आगे आ रही है। आप देख रहे हैं कि इधर हमारे महिलाएं जो है स्पोर्ट्स में है, चाहे कोई फील्ड हो, स्पेस में जा रही है, तो ऐसे बहुत सारे काम हैं जो महिलाएं कर रही हैं, तो उनको पूरा मौका मिलना चाहिए। अभी बहुत सारे काम करने ज़रूरी है महिलाओं के लिए।
बिल्कुल, उम्मीदें तो बहुत होती हैं, सपने भी सबके बहुत होते हैं। अच्छा, डॉक्टर चमेली देवी सोलंकी जी का सपना है क्या, क्या इस बार टिकट मिलनी चाहिए?
देखिए, ये लोकतंत्र के अंदर जो है हर कोई इंसान एक ख्वाहिश रखता है। मेरी ख्वाहिश तो क्योंकि मेरा यहाँ पे पैतृक गांव पड़ता है होडल विधानसभा के अंदर, बंचारी गांव जो है, और वो बहुत ही ऐतिहासिक गांव है, पूरी दुनिया में फेमस है। यहाँ का नगाड़ा आपने देखा होगा कि यहाँ पर तो पूरी दुनिया में जाता है, इंटरनेशनल लेवल पे जो है ये बंचारी की अपनी एक पहचान है। और ये मेरे लिए सौभाग्य की बात है कि ये मेरा एक जो पैतृक गांव है, ससुराल है मेरी, मैं यहाँ की बहू हूँ।
अच्छा, हमने इसके बारे में ये भी सुना था चूंकि होडल विधानसभा में कोई भी प्रत्याशी है उसके जीत हार का जो फैसला है वो बंजारी गांव से भी होता है।
हाँ, ये सच है, क्योंकि यहाँ पर जैसे हरियाणा के अंदर दो ही चौबीसी है, एक मैम चौबीसी है और एक चौबीसी पाल जो है, और एक ये होडल चौबीसी है।
चौबीसी पाल।
और बंचारी गांव जो है यहाँ पर होडल चौबीसी का बहुत बड़ा गांव है। तो इस हलके के अंदर जो है ब्रिज के एरिया है, यहाँ पर पलवल से लेकर के फरीदाबाद तक जो होडल की राजनीति बहुत ज़्यादा प्रभावित करती है और उसमें चौबीसी का बहुत बड़ा रोल रहता है।
हम्म। हाँ, ऐसी क्या खासियत है डॉक्टर चमेली देवी सोलंकी में जो बाकी प्रत्याशियों से आपको अलग करेगी? ऐसी क्या खासियत है, क्या उपलब्धियां हैं कि जनता आपको पसंद करे और आला कमान भी आपको पसंद करे?
देखिए, सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहूँगी आपसे कि मैं बारह तेरह साल से राजनीति में आने से पहले ही, जब तक मेरी राजनीति में आने की कोई इच्छा नहीं थी, मैं तब से समाज सेवा कर रही हूँ और लगभग दो हज़ार आठ से मैं काम कर रही हूँ यहाँ पर। और इसके साथ साथ जो है हमारे प्रधानमंत्री जी ने नारा दिया था दो हज़ार पंद्रह के अंदर, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, और हमने अपनी संस्था के माध्यम से इस हलके के अंदर सेक्स रेशो बहुत कम थी, उसको बढ़ाने के लिए हमने दो हज़ार आठ के अंदर मैंने एक नारा दिया था, बेटी नहीं बचाओगे तो बहू कहाँ से लाओगे।
हम्म, हम्म। अच्छा।
तो मैं तब से काम कर रही हूँ। एक तो कारण ये बनता है, दूसरा मैं चौबीसी की बहू भी हूँ और सात आठ साल से जो मैं लगभग टू थाउजेंड थर्टीन से पार्टी के साथ काम कर रही हूँ।
हम्म। हम्म।
पार्टी की जितनी भी रीति नीति है सबको जन जन तक पहुँचाने का काम कर रही हूँ।
हम्म।
अच्छी पढ़ी लिखी हूँ, महिला हूँ, हर तरह की तरह से जो मैं क्वालिफाइड हूँ।
हम्म।
आप किसी भी एंगल से आप देखेंगे तो मेरी जो दावेदारी है वो ज़्यादा मजबूत है। और पार्टी का भी ये अभी जो पूरा मान सम्मान दे रही है महिलाओं को, तो मुझे पूरी उम्मीद है, मैं पूरी तरह से आशावान हूँ कि इस बार मुझे टिकट मिलेगी।
हम्म। अच्छा, आप बहुत जी जान से और बहुत समर्पण भाव से आप करते हैं पार्टी के लिए काम। अगर इस बार भी टिकट नहीं मिलती तो क्या डॉक्टर चमेली देवी सोलंकी जनता के बीच में रहेंगी, पार्टी के साथ रहेंगी, पार्टी के लिए काम करेंगी?
नहीं, हम पार्टी के सच्चे सिपाही हैं। एक कार्यकर्ता के रूप में मैं पिछली बार भी मेरी टिकट नहीं मिल पाई थी, तो मैं तब से भी पार्टी छोड़ करके नहीं गई हूँ। मैं पार्टी के साथ लगी हूँ पूरी ईमानदारी के साथ। अगर हाईकमान को अगर मेरे अंदर कोई गुण दिखाई देता है तो पार्टी टिकट जरूर देगी, और नहीं भी देती है तो मैं पार्टी के लिए ही काम करूँगी आगे।
निराशा होती है या ऐसा लग रहा है, इंतज़ार हो रहा है कि कब टिकटों का ऐलान हो और उसमें आपका नाम हो या नहीं?
निराशा थोड़ी देर के लिए होती है, ज़्यादा नहीं होती है। मुझे काम करना है, मुझे जनता की चिंता है, मैं अपने काम पे मस्त रहती हूँ बस।
जनता का कितना विश्वास आप समझती हैं आपके साथ है?
नहीं, हंड्रेड परसेंट जनता मुझ पे विश्वास करती है। और अब गांव में आप सर्वे करवाएंगे देखेंगे भी, खास करके जो हमारी महिला बहनें हैं वो दिल से मुझे चाहती हैं। आप जहाँ भी जाओ गांव में जो है हर गली का बच्चा बच्चा मुझे जानता है। तो जनता का बहुत ज़्यादा मुझ पर आशीर्वाद है, बहुत ज़्यादा प्यार है, क्योंकि जनता को भी पता है कि मैं राजनेता कम सोशल ज़्यादा हूँ।
अच्छा, एक मुश्किल जो और, चूंकि हम बात कर रहे हैं टिकट बंटवारों की टिकट मिलेगी या नहीं, क्योंकि आप देख रही हैं कि भारतीय जनता पार्टी का चूंकि स्वर्णिम दौर है, हर नेता यहाँ पर आना चाहता है, आ भी रहा है, मंच का आकार इतना बड़ा बढ़ गया है, आपको लगता है कि संभावनाएं कम हो गई हैं?
नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। देखो, परिवार बढ़ रहा है, ये हमारे लिए खुशी की बात है। और भारतीय जनता पार्टी दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी है, तो मुझे इस चीज़ से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है कि कौन आ रहा है कौन जा रहा है। मैं सिर्फ अपने काम पे ध्यान देती हूँ, जनता की सेवा करने में विश्वास रखती हूँ।
जब आपके मुख्यमंत्री ये कहते हैं कि कार्यकर्ता है तो मुमकिन है, उन्होंने तो ये भी साफ तक कह दिया कि नया पुराना कुछ नहीं, निष्ठावान होना चाहिए, पार्टी के प्रति समर्पण भाव होना चाहिए। आपको लगता है कि मुख्यमंत्री के ऐसे वाक्य आप जैसे कार्यकर्ता, आप जैसे नेताओं का मनोबल बढ़ाते हैं?
बिल्कुल बिल्कुल, ये चीज़ें बहुत ज़्यादा मायने रखती है। कई बार क्या होता है, कुछ कार्यकर्ता निराश भी हो जाते हैं, जैसे बाहर से आते हैं तो मुख्यमंत्री जी ने ये बात कह करके उनके विश्वास को बढ़ाया है। ऐसी कोई बात नहीं है, पार्टी हर चीज़ देखती है, हाईकमान जो है सारी चीज़ें देखती है, उनका काम है कि किसको टिकट देनी है किसको नहीं देनी है। तो बहुत अच्छी बात है, मुख्यमंत्री जी ने ये बातें रखी, तो मैं धन्यवाद करना चाहूँगी उनका। और एक बार फिर से मैं मुख्यमंत्री जी से यही प्रार्थना करती हूँ कि महिलाओं को जब ज़्यादा से ज़्यादा मान सम्मान देना चाहिए।
जनता के लिए, अपने होडल विधानसभा के क्षेत्र की जनता के लिए क्या कहना चाहेंगी, क्या संदेश देना चाहेंगी?
देखिए, मुझे जनता के ऊपर भरोसा है, और जब मुझे जनता के ऊपर भरोसा है तो जनता को मुझ पर भी भरोसा करना चाहिए। और मैं टिकट मिले या ना मिले, मैं जनता की हमेशा सेवा करती रहूँगी और अपना आशीर्वाद जनता मुझ पर ऐसे ही बना करके रखे।
और आला कमान से क्या गुहार लगाएंगी, क्योंकि बहुत से लोग खड़े होंगे कतार में और आपसे बेहतर भी हो सकते हैं और आपसे कम भी हो सकते हैं, क्या संदेश और क्या उम्मीद?
देखिए, मैं कम तो किसी मामले में मानती ही नहीं हूँ अपने आप को। एक महिला होना, क्योंकि जिस देश के अंदर महिलाओं को एक देवी के रूप में पूजा जाता है तो वहाँ कम होने की तो बात ही नहीं है। हम किसी ईश्वर को देखें तो सबसे पहले जो है उसके साथ देवी जुड़ी, देवी का नाम जुड़ा होता है, जैसे राधे कृष्णा है तो सीताराम है, तो ऐसा कुछ नहीं है, मैं अपने आप को कम नहीं आंकती हूँ।
और क्या कहना चाहेंगे टिकट के लिए?
टिकट के लिए पार्टी हाई कमान को मुझे टिकट देनी चाहिए, क्योंकि मैं हर तरह से एलिजिबल हूँ और पार्टी की जो भी नीतियाँ हैं पूरी ईमानदारी से, निष्ठा से मैं जनता के बीच में लेकर के जा रही हूँ और पार्टी की पुरानी कार्यकर्ता हूँ। जहाँ तक होडल विधानसभा की बात है, सबसे पुरानी कार्यकर्ता पार्टी की मैं ही हूँ।
चलिए, बहुत बहुत शुभकामनाएं आपको डॉक्टर चमेली देवी जी, और हम उम्मीद करते हैं कि इस बार बेहतरीन आपका समय की शुरुआत हो। बहुत बहुत शुक्रिया बात करने के लिए। और दोस्तों, कहते हैं कि नारी समाज की वास्तविक वास्तुकार है और यही प्रूव करने की कोशिश डॉक्टर चमेली देवी सोलंकी की भी कह रही हैं कि बहुत काम किया है और बहुत काम करूंगी भी, टिकट मिले या ना मिले, लेकिन समर्पित हैं पार्टी के लिए। बहरहाल थारा नेता में इतना ही, आप जुड़े रहिए टोटल न्यूज़ के साथ।